दोस्तों, हमने सेट नंबर वन ऑलरेडी देख लिया है, हिंदी ऐच्छिक का मैंने ऑलरेडी अपलोड कर दिया था। सेट नंबर दो आपको सॉल्व करवा रहा हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस क्वेश्चन पेपर के Solution को। आपके जितने भी सब्जेक्ट है ना, जितने भी सब्जेक्ट, चाहे आर्ट्स हो, कॉमर्स हो या साइंस हो, सभी के सॉल्व किए गए हैं सेट्स को। सभी के सेट्स इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपके ट्वेल्थ क्लास की जो प्लेलिस्ट है उसमें मिल जाएगी, तो वहाँ से आप देख सकते हैं। यहाँ पर पहला जो क्वेश्चन आया है ये आया है अपठित बोध का। पहले आपको अपठित मनुष्य पशु से किस बात में भिन्न है, इस बार इस प्रकार की मतलब एक छोटी सी वो दे रखी है आपको पैराग्राफ, और इस पैराग्राफ को पढ़ने के बाद में इसके प्रश्नों के उत्तर आपको देने हैं। साथ ही साथ आपको बता दूँ कि अगर आप सितंबर से लेकर के अभी तक जो नवंबर तक मैं पेपर्स डाल रहा हूँ आपके, वो सारे पेपर्स अगर आप पढ़ते हैं तो 90 प्लस स्कोर का दावा मैं करता हूँ, लेकिन आपको पढ़ना पड़ेगा, ध्यान रखना है। और साथ ही साथ सितंबर में सितंबर से नवंबर तक तो केवल आपके मॉडल पेपर है, इससे पहले 2021 का संशोधित पाठ्यक्रम के हिसाब से चार चार सेट मॉडल पेपर जारी किए गए थे। चार सेट अगर वो भी पढ़ लेते हो तो ही 90 परसेंट आएंगे, यानी कि 90 परसेंट लाने के लिए आपको वो चार सेट और पढ़ने पड़ेंगे, जिसको मैंने सॉल्व करके इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसी लिंक में डाला है जिसमें ये वीडियो मिलेगा। यानी कि सारे वीडियो एक ही लिंक में मिलेंगे, ट्वेल्थ क्लास की एक ही लिंक है, चाहे वो आर्ट्स हो, कॉमर्स हो या साइंस हो। समझ गए आप? तो बाकी आपकी मर्जी है, आप कैसे पढ़ेंगे, आप याद करेंगे या नहीं करेंगे, आप कौन सा सब्जेक्ट पढ़ेंगे, कितने सेट पढ़ेंगे, वो आपके ऊपर डिपेंड है, मेरे ऊपर डिपेंड नहीं है। मेरा काम है आपको बताना। मैंने पिछले साल भी बताया था बच्चों को, उन्होंने फॉलो किया, अच्छे मार्क्स आए, बंदास बंदों ने मेरे को बधाइयाँ दी, मैंने उनको बधाइयाँ दी और काफ़ी अच्छा लगा कि लोग बाग जो है कभी-कभी कुछ बातें मानते हैं, क्योंकि मैंने देखा है कि बहुत सारे बच्चे फ़ोन करके मेरे से बात कर रहे हैं, कुछ मैसेज कर रहे हैं कि सर हमारे स्कूल में टीचर्स ज़्यादा सपोर्ट नहीं करते, किसी चीज़ को समझाते नहीं हैं या फिर अवगत नहीं कराते कि ये चीज़ होने वाला है, ये चीज़ पढ़ना चाहिए, ये चीज़ छोड़ दो, ये चीज़ सिलेबस आएगा, ये इतने टाइम से आएगा, ये इतने टाइम पे होगा, कुछ भी नहीं बताते ढंग से। तो कोई बात नहीं, हम हैं आपके लिए और हम बताते रहेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस क्वेश्चन पेपर के Solution को। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपके ट्वेल्थ क्लास की जो प्लेलिस्ट है उसको देख लेना, उसमें आपको सारे सेट्स मिल जाएंगे। ये पाँच सेट भी और 2021 वाले जो चार सेट सॉल्व कराए थे वो भी मिलेंगे। एक ही चैनल था जिसने 2021 के क्वेश्चन पेपर सॉल्व करवाए थे पूरे सेट्स, और 2022 के भी करवा रहा हूँ, और मंथली जांच परीक्षा भी मैं नहीं करवाया, और कहीं भी आप ढूंढ लो नहीं मिलेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। इस पैसेज को पढ़ लेना। पहला क्वेश्चन पूछा गया, मनुष्य पशु से किस प्रकार भिन्न है? तो वो अपना खान पान के आधार पर, निंद्रा के आधार पर और दूसरी संवेदना के आधार पर। तो इनमें से सभी जो डी ऑप्शन करेक्ट करोगे। दो नंबर क्वेश्चन है, मनुष्य किसे अपना आदर्श नहीं मानता है? तो वो झगड़ा डंटा को अपना आदर्श नहीं मानता, ये ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। देखिए फटाफट मैं आंसर्स बताते जाऊंगा, आपको केवल क्वेश्चन पेपर को पढ़ना है। इसकी पीडीएफ लिंक मैं वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहाँ से डाउनलोड करके इसका प्रिंट आउट जरूर करवा लेना। प्रिंट आउट करके रखना पड़ेगा, पाँच पाँच सेट है, बहुत बड़ी बात है। और चार सेट जो 2021 के हैं वो भी सॉल्व किए हैं, उसका भी प्रिंट आउट करा लेना।
सब धर्मों का सामान्य धर्म क्या है? तो सत्य और आक्रोश, ठीक है, तो सॉरी अक्रोध, ठीक है, सत्य और क्रोध दोनों ही सही है, सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। मनुष्य किस आधार पर पशु से श्रेष्ठ है? तो संयम में, त्याग में और संवेदना में, तो इनमें से सभी आ जाएगा, डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। और निम्न पद्यांश को यहाँ पे पद्यांश दिया गया है, इस स्नेह निर्झर बह गया है, ये वाला आपको पद्यांश पढ़ना है, यानी पद मतलब कविता हो गई, और ये कविता को पढ़ने के बाद में आपको आंसर्स देने हैं। तो ये आपके सामने कविता है, इसको वीडियो को पॉज करके चाहे तो स्क्रीन शॉट ले लो, और चाहे तो आप इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अपनी पीडीएफ फाइल को डाउनलोड कर सकते हो। पाँच नंबर जो क्वेश्चन है इसकी बात करूँ तो इसमें पूछा गया कवि के जीवन से क्या समाप्त हो गया है? तो कवि के जीवन से प्रेम समाप्त हो गया है। कवि अपना, अपनी तुलना किससे करता है? तो आम की सूखी डाली से करता है। कवि का जीवन कैसा हो गया? तो निरर्थक वाक्य की तरह, मतलब जिसका कोई मतलब नहीं होता। उसके बाद में नेक्स्ट जो क्वेश्चन है इसमें पूछा गया है इनमें से किसमें अनुप्रास अलंकार नहीं है? तो स्नेह निर्झर में अनुप्रास अलंकार नहीं है। इसके बाद में नेक्स्ट जो ख पार्ट है इसमें आपका आया है अभिव्यक्ति और माध्यम से, तो यहाँ पर देखते हैं क्या क्या माध्यम से पूछा गया। संचार प्रक्रिया में आने वाली बाधाओं को कहा जाता है, तो उसको हम नॉइस कहते हैं, शोर कहते हैं। उसके बाद में दूसरा जो है आ, मतलब टेंथ क्वेश्चन जो है, संचार का सबसे आधुनिक प्रकार क्या है? तो वो जनसंचार। आधुनिक आधुनिक साधन क्या है? जनसंचार, यानी जनता तक कोई भी माध्यम से संचार पहुंचना। ग्यारह नंबर जो क्वेश्चन, संचार की प्रक्रिया को अंजाम देने में मदद करने वाले तरीके क्या कहलाते हैं? उनको हम संचार माध्यम कहते हैं, ठीक है, जो जो उसमें शामिल होंगे वो सारे के सारे संचार माध्यम है। बारहवां क्वेश्चन है, इसमें पूछा गया निम्न में से कौन जनसंख्या जनसंचार माध्यम का एक प्रचलित रूप नहीं है? तो टेलीग्राम प्रचलित रूप नहीं है। आज के टाइम में टेलीग्राम केवल मोबाइल में रह गया है, जैसे फेसबुक और इंस्टाग्राम वैसे ही टेलीग्राम, ठीक है। पहले टेलीग्राम होते थे तो टेलीग्राम करते थे, ठीक है, अब नहीं है। इसके बाद में बारहवां नंबर क्वेश्चन है, बंगाल गजट के संपादक का नाम को क्या है? तो वो है जेम्स अगस्त हिकी। तो यहाँ पे ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ध्यान रखना है, बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस आए हुए हैं सारे सेट्स में। मैं जो सॉल्व करा रहा हूँ मुझे सारे सेट्स के बढ़िया क्वेश्चन लगे हैं, चाहे आपका हिंदी, इंग्लिश, मैथमेटिक्स कोई भी हो, क्योंकि इसमें से आपके चैप्टर को निचोड़ निचोड़ के क्वेश्चन डाले गए हैं, क्वेश्चन को पैराग्राफ के बीच में से उठा उठा के डाले गए हैं। यानी कि आप कोई पैराग्राफ पढ़ रहे हैं और उसी में से बीच में, जैसे आप पद पढ़ रहे हैं या गद पढ़ रहे हैं, उसी में से बीच में से प्रश्न उठाए गए हैं। ऐसा नहीं कि आपके पुस्तक के पीछे वाले प्रश्न जो दिए गए हैं वो दे दिए हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदी के प्रथम साप्ताहिक पत्र उत्तंड मार्तंड के संपादक। पहले तो ये पूछा गया था कि जो आपका उत्तंड मार्तंड ये है क्या चीज़, ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है कि ये है क्या चीज़, ठीक है ना। ये क्या है, ये आपका, ये है आपका साप्ताहिक प्रथम साप्ताहिक पत्र, ठीक है। तो उत्तंड मार्तंड क्या है, प्रथम साप्ताहिक पत्र, तो ये आपको ध्यान रखना है। और इसके संपादक कौन है, तो जुगल किशोर शुक्ल हैं। डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ऑल इंडिया रेडियो की विधिवत स्थापना कब हुई थी, तो ये हुई थी विधिवत स्थापना 1936 ईस्वी में। सोलह ऑप्शन पे हम आते हैं। सोलह ऑप्शन में पूछा गया आपसे, किस फिल्म को भारत में बनी पहली समानांतर सिनेमा यानी कला फ़िल्म मानी जाती है तो उसको बोलते हैं पथेर पांचाली, ठीक है, यहाँ पर आपका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद में नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, इसमें पूछा गया है, निम्न में से कौन फीचर का एक प्रकार नहीं है? तो संपादक फीचर एक प्रकार नहीं है। डी ऑप्शन इसमें करेक्ट हो जाएगा सत्रह नंबर में और सोलह नंबर में सी ऑप्शन करेक्ट होगा। अठारह नंबर जो क्वेश्चन है, संपादकीय पृष्ठ पर समसामयिक घटनाओं पर आधारित छपे लेख को क्या कहा जाता है? तो उनको हम संपादकीय कहते हैं, डी ऑप्शन इसमें करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद में आपका ग पार्ट है जो पाठ्य पुस्तक से है, तो यहाँ पे पाठ्य पुस्तक से फिर से आपको एक कविता दी गई है जिसमें उन्नीस से बाईस प्रश्नों के हम उत्तर देंगे। तो ये कविता आप देख लेना, भर गया है जहर से। और यहाँ पर है प्रस्तुत पंक्तियाँ किस पाठ से ली गई है, तो गीत गाने दो मुझे से ली गई हैं, ये ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। भर गया है जहर से संसार जैसे हार खाकर, तो मैं कौन सा अलंकार इसमें आपको बताना है, तो यहाँ पे है उपमा अलंकार, सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। प्रथा का पर्यायवाची क्या है, तो उसको इसका मतलब है कि धरती, डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन क्रिया नहीं है, तो परिचय एक क्रिया नहीं है, परिचय क्या नहीं है, क्रिया नहीं है, आपका परिचय किसी क्रिया नहीं है। बुझाना, किसी चीज़ को बुझाना एक क्रिया है, एक काम है। जलाना किसी चीज़ को, वो भी एक काम है। सींचना ये भी एक काम है। परिचय देना ये काम नहीं है, परिचय, ठीक है, ध्यान रखना, परिचय आपका इंट्रोडक्शन होता है, ये कोई काम नहीं है, इसको हम एक वर्क के अंडर काउंट नहीं कर सकते। इसके बाद में आते हैं निम्न लिखित प्रश्नों के सही विकल्प का चयन करना है। निम्न में से कौन सा जोड़ा सही है, तो यहाँ पे आपको सही जोड़े का विकल्प से चयन करना था, तो ये ऑप्शन कहीं सही हो जाएगा, रघुवीर सहाय और वसंत आया, ठीक है, ये जो है जोड़ा बिल्कुल गलत है, वसंत आया के रघुवीर सहाय नहीं है। उसके बाद में एक काम कविता के अनुसार आज़ादी के बाद देश में किस प्रकार का माहौल बन गया, तो यहाँ पर धोखाधड़ी का भी बना, आपसी खींचतान का भी बना और जो है स्वार्थकता का भी बना, तो यहाँ पर आपका सभी आ जाएगा। और ध्यान रखना एक चीज़ ऊपर वाले जो तेईस नंबर क्वेश्चन में, ये ध्यान रखना कि जय जयशंकर प्रसाद सरोज स्मृति, तो ये पूछ सकता है कि सरोज स्मृति जो है किसके द्वारा रचित है, या फिर ऐसे कुछ भी पूछ सकता है, तो आपको ये यहाँ पे आंसर भी दिए। तो यहाँ पे विष्णु खरे तोड़ो से है और सूर्यकांत त्रिपाठी निराला देवसेना का गीत, ठीक है। तो ये आपस में जोड़े याद रखना, कोई भी क्वेश्चन उठा सकता है। आपको मॉडल पेपर का मतलब एक क्वेश्चन से चार तरह के क्वेश्चंस घुमा के पूछे जा सकते हैं, आपको हवा भी नहीं लगेगी कि आपने वो क्वेश्चन पढ़ा था। ध्यान रखना, किसी भी क्वेश्चन को घुमा करके देखो कि उससे क्या क्वेश्चन बन सकता है, यही मॉडल पेपर कहता है। चौबीस नंबर क्वेश्चन है, एक काम एक काम कविता के अनुसार आज़ादी के बाद देश में किस प्रकार का माहौल बन गया था, तो ये तो हमने अभी देख लिया, ये सभी बन गए थे। 25 नंबर क्वेश्चन की बात करें, बसंत आया कविता में कवि अपनी किस भूल की बात करता है, तो वह ऋतु परिवर्तन को महसूस नहीं कर सका, इस भूल की बात करता है, ये ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। सत्य कविता में कवि ने जीवन में सत्य की महत्ता को दर्शाने के लिए किसके, किसको माध्यम बनाया है? तो महाभारत के पौराणिक संदर्भों एवं पात्रों को। यहाँ पे सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। सत्ताईस नंबर जो क्वेश्चन है, गीत गाने दो मुझे कविता में कवि निराला ने कैसे समय का वर्णन किया है? तो यहाँ पे देखो, गीत गाने जो, गाने दो मुझे, ये किसकी लेखक, इसके लेखक कौन है? कवि कवि निराला, ध्यान रखना है आपको। तो यहाँ पे ये सारे के सारे सही है, तो यहाँ पे डी ऑप्शन आपको करेक्ट करना है सत्ताईस नंबर में। इसके बाद में आते हैं, यहाँ पर आपको अट्ठाईस से इकतीस तक के प्रश्नों के उत्तर देने हैं, ये भी आपके पाठ्य पुस्तक से है। और यहाँ पर जो पहला प्रश्न पूछा गया, इसमें पूछा गया आपसे, प्रस्तुत पंक्तियाँ किस पाठ से ली गई है? तो ये गांधी, नेहरू और यासेसर अराफत जो है उससे ली गई है, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। उनतीस नंबर है, अरे मैं उन दिनों कितना काम कर लेता था, यह कथन किसका है? तो ये महात्मा गांधी का है, डी ऑप्शन करेक्ट है। इसके बाद में आते हैं हम, महादेव देसाई कौन थे? तो ये महात्मा जी के निजी सचिव थे, ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद में इकतीस नंबर, महादेव देसाई कहाँ से जुड़ी अपनी यादें सुनाने लगे? तो वो को कोहाट से और रावलपिंडी से, दोनों जगहों की जो उनकी घटनाएं थी उनको सुनाने लगे। ए और बी करेक्ट हो जाएगा, सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। बत्तीस नंबर क्वेश्चन है, किस रचनाकार के नाटक रामचंद्र शुक्ल के पिताजी को प्रिय था? तो वो भारतेंदु हरिश्चंद्र के थे, ठीक है, वो उनको, उनके पिताजी को प्रिय थे। रामचंद्र शुक्ल के पिताजी का तबादला हमीरपुर से कहाँ हो गया था? तो उनका हमीरपुर से वो चले गए थे मिर्जापुर, ठीक है। इसके बाद आते हैं चौंतीस नंबर है, घड़ी बनाने की कला क्या कहलाती है? तो घड़ी साजी कहलाती है, सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं पैंतीस नंबर क्वेश्चन पे, गांव वालों के अनुसार कैसा व्यक्ति समदिया का काम करता है? तो देखिए समदिया मतलब हो जाता है कामचोर, निठल्ला, पेटू, मतलब उस टाइप का फालतू में, तो ये सभी हो जाएगा, डी ऑप्शन करेक्ट। छत्तीस नंबर है, गांधी, नेहरू और यासेसर अराफत पाठ के द्वारा कौन सा मुद्दा उभर कर सामने आता है? तो राष्ट्रीय भी आता है, अंतर्राष्ट्रीय मैत्रीता भी आता है और देश प्रेम भी आता है, तो ये सभी हो जाएंगे। सैंतीस नंबर क्वेश्चन है, सूरदास किस कार्य को पूर्ण करने हेतु रुपए इकट्ठा कर रहा था? तो वह सभी के लिए कर रहा था, वो मिठुआ के ब्याह के लिए भी कर रहा था और वो पिंडदान करना चाहता था और वो कुआं बनवाना चाहता था, तो ये सभी डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आपका हिंदी, इंग्लिश, मैथमेटिक्स, साइंस, आपका जो chemistry, physics, biology, history, economics, accountancy और जो जितने भी सब्जेक्ट हैं ना, नाम भी याद नहीं आ रहे, इतने सारे सब्जेक्ट सॉल्व कर दिए, सभी के सभी सॉल्व कर दिए गए हैं, पाँच पाँच सेट सभी को देख सकते हैं इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ट्वेल्थ क्लास की प्लेलिस्ट के अंदर, ध्यान रखना है। आगे बढ़ते हैं अड़तीस नंबर पे, सुभागी सूरदास की झोपड़ी में क्यों छुपी? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, अपने पति की मार से बचने के लिए। इसके बाद में थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन है, जगधर किसको सोचा लगाता था? तो यहाँ पर मिठाई को, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। क्लियर हुआ।
अब किसका सोचा लगाता था, इसके बाद में आपका नेक्स्ट जो क्वेश्चन है चालीस नंबर, सूरदास की झोपड़ी पाठ के अंत में सूरदास क्या निश्चय करता है? तो यहाँ पर पाठ के अंत में पुनः झोपड़ी बनाने का सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो ये है आपके चालीस प्रश्नों के उत्तर सेट नंबर टू के। सेट नंबर वन ऑलरेडी डाल दिया गया, टू आप देख रहे हैं, थ्री बना रहे हैं, और आपके इंग्लिश के बना दिए गए हैं, हिंदी के बना दिए गए हैं। जो सेट नहीं बने हैं ना, समझना कि वो बन रहे हैं, बस आपको अभी दो घंटे में, चार घंटे में, छः घंटे में या एक दिन में मिल जाने वाले हैं। तो वो सारे सेट्स आप इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। एक ही लिंक है, लिंक एक ही है, बस उसको खोलोगे लाइन से सामने आपके वीडियो होंगे, सबके ऊपर लिखा है सेट वन किसका है, set2 किसका है, सेट थ्री किसका है, सब कुछ लिखा हुआ है। कोशिश करनी है आपको प्लेलिस्ट खोलने की। अगर कोई भी दिक्कत आती है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करो यार, आपका मोस्ट वेलकम रहेगा, ठीक है। और कोई भी आपको डाउट है, कोई भी क्वेरी है, आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करिए। अपने दोस्तों के साथ शेयर नहीं करते यार, आप लोगों का जो शेयर जब आप करते हो तो हमें पता चल जाता है, पर आप लोग शेयर नहीं कर रहे। आप में एक कमी दिखाई दे रही है कि आप शेयर नहीं कर रहे, लोगों को जागरूक नहीं कर रहे, और बाद में क्या होगा कि आपका जो पड़ोसी है वो फेल होगा, आपका जो दोस्त है उसमें से कोई परेशान होगा, तो ये सब अच्छा नहीं लगता। एक इंसान हो, जैसे कि आप लोग ये चीज़ें पढ़ते हो तो इंसानियत के नाते पढ़ते हो, तो प्लीज़ शेयर करिए, दूसरों को तक पहुंचाइए। ये नहीं कह रहा हूँ कि मेरा इसमें कोई बेनिफिट है, मेरा कोई बेनिफिट नहीं है। मैं केवल झारखंड के लिए काम नहीं करता हूँ, मैं केवल झारखंड का बोर्ड पेपर सॉल्व नहीं करता हूँ, मैं पूरे हिंदुस्तान का करता हूँ। इसलिए मुझे ऐसा मत समझना कि मैं आपसे बोल रहा हूँ कि मेरा फ़ायदा होगा। मेरा फ़ायदा से मेरा कोई लेने देना नहीं, मेरे पास बहुत फ़ायदे हैं और मेरे पास बहुत सब कुछ है मेरे पास। ये मेरा एक शौक़ है जिसको मैं पूरा करता हूँ, ठीक है। मेरे पास सब कुछ है, ठीक है। तो, तो आप लोगों की मेहरबानी है, तो आप लोगों से है और अपनी कुछ मेहनत से है, तो सब कुछ है। लेकिन आप शेयर करिए, मुझे अच्छा लगेगा। और दूसरों की मदद करने में जो मतलब आप देखते हैं पैसेज पढ़ा जाता है, तो आप याद रखना कि अभी मैंने पिछला मॉडल पेपर सॉल्व कराया था हिंदी बी का टेंथ क्लास का, आप तो ट्वेल्थ में हैं, फिर भी आपको बता दूं कि दूसरों की मदद करने के बाद में आपको इतनी मतलब आ, वो मिलेगी, आपको खुशी मिलेगी कि आप जवाब नहीं दे सकते, आपके पेरेंट्स भी खुश होते हैं उससे। तो आशा करता हूँ इस वीडियो से आप लोगों को हेल्प मिलेगी। Thank you very much.